Hello students, welcome back to Prabha classes. आज का ये हमारा ह्यूमन राइट का सेकंड लेक्चर है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम डिस्कस करेंगे characteristic and nature of human right, मानव अधिकारों की विशेषता और प्रकृति। जैसे कि मैंने प्रीवियस वीडियो में आपका बताया था कि HUMAN RIGHTS क्या होते हैं। Human rights are inalienable, ये हमारे अहस्तांतरणीय अधिकार होते हैं जिन्हें हम किसी अन्य को हस्तांतरित यानी कि ट्रांसफर नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका human right are essential, human right हमारे मानव जीवन के लिए बहुत ही आवश्यक होते हैं जिनके बिना हम अपनी कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका human right are in connection with the human dignity, ये आपके किससे कनेक्टेड होते हैं, आपकी गरिमा से रिलेटेड होते हैं। नेक्स्ट आपका ह्यूमन राइट इरिवोकेबल, ये अपरिवर्तनीय है, इनका परिवर्तित नहीं कर सकते या फिर आप इनका त्याग भी नहीं कर सकते। आप ये नहीं कह सकते ह्यूमन राइट मैं अपने ह्यूमन राइट का त्याग कर रहा हूँ। नेक्स्ट आपका human right are necessary for the fulfilment purpose of life, जीवन के उद्देश्य की पूर्ति के लिए जो HUMAN RIGHTS हैं हमारे मानव अधिकार वो हमारे लिए बहुत ही आवश्यक हैं। Next human right are universal, human right हमारे यूनिवर्सल है, सार्वभौमिक है, यानी कि विश्व में हम कहीं भी चले जाएं HUMAN RIGHTS हमारे हमारे साथ ही जाएंगे। नेक्स्ट आपका human right are never absolute, ये आपके निरपेक्ष नहीं होते हैं। नेक्स्ट आपका ह्यूमन राइट डायनामिक, ये गतिशील है, गतिशील यानी कि ये समय और परिस्थितियों के अकॉर्डिंग ये परिवर्तित हो सकते हैं। ऐसा नहीं है आज जो हमारे HUMAN RIGHTS हैं कल से 10 या 50 साल बाद भी यही हमारे HUMAN RIGHTS बनेंगे। हो सकते हैं एक गतिशील परिस्थितियों में यानी कि सोशल ट्रांसफॉर्मेशन में, सामाजिक परिवर्तन की अवस्था में हमारे ह्यूमन राइट भी परिवर्तित हो जाएं। नेक्स्ट आपका राइट एज लिमिटेड स्टेट, ये ऐसे राइट हैं जो कि लिमिट लगाते हैं स्टेट पर भी कि स्टेट कोई भी इंटरफेरेंस नहीं करेगा आपके ह्यूमन राइट से रिलेटेड। आगे हम देखेंगे types of human right के HUMAN RIGHTS के कितने प्रकार होते हैं, मानव अधिकार कितने प्रकार के होते हैं। तो the first is social and civil human right. ये ऐसे राइट होते हैं जो इसेंशियल होते हैं हमें हार्मनी बनाए रखने में एक दूसरे के साथ, यानी कि हम समाज में रहते हैं और समाज में एक दूसरे की हमें आवश्यकता पड़ती रहती है और उस आवश्यकता में हार्मनी यानी कि एक सामंजस्य बनाए रखने के लिए ये अधिकार हमें आवश्यक होते हैं। इसमें से पहला है आपका right to life, liberty and security of person, यानी कि हमें राइट टू लाइफ है, राइट टू लिबर्टी है और आपका सिक्योरिटी ऑफ पर्सन्स यानी कि अन्य व्यक्तियों से सिक्योरिटी का भी हमें राइट है। जैसे आपका इसके बेस पे अगर मैं कहूँ राइट टू आपका प्राइवेट डिफेंस, ठीक है, तो ये हमारे राइट्स हैं। नेक्स्ट आपका सेकंड राइट है right to freedom of slavery.
आपको कोई गुलाम नहीं बना सकता, स्लेवरी से आपको स्वतंत्रता है, ये आपका अधिकार है कि आप स्वतंत्र हो जाएं किसी भी गुलामी से। नेक्स्ट आपका right to freedom from torture and cruel, inhuman and degrading treatment और पनिशमेंट। आपको ये आज़ादी है कि आपको कोई टॉर्चर नहीं करेगा, ठीक है, या फिर आपके साथ कोई क्रूल, इनह्यूमन और डिग्रेडिंग ट्रीटमेंट नहीं आपके साथ करेगा, आपके साथ कोई अमानवीय व्यवहार नहीं करेगा, ठीक है, क्रूरतापूर्वक आपके साथ कोई व्यवहार नहीं करेगा और ऐसा कोई इनह्यूमन ट्रीटमेंट और पनिशमेंट भी आपको कोई नहीं देगा। इससे भी आपको क्या है, स्वतंत्रता का अधिकार है। नेक्स्ट आपका right to freedom from arbitrary interference with privacy, family, home and correspondence. आपका ये अधिकार है कि आर्बिट्रेरी यानी कि मनमाने इंटरफेरेंस से, हस्तक्षेप से आ, कोई नहीं करेगा, मतलब हस्तक्षेप से आपको आज़ादी की स्वतंत्र आज़ादी का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार है कि कोई भी इंटरफेरेंस नहीं करेगा अपने मनमाने पूर्वक आपकी फैमिली के मैटर में, आपके फैमिली में, होम में, ठीक है, आपकी प्राइवेसी में। नेक्स्ट आपका right to marry and have family and right to property. दूसरा नेक्स्ट अगर हम राइट की बात करें तो आपका ये अधिकार है, आप अपनी पसंद से शादी कर सकते हो, अपनी फैमिली बना सकते हो और प्रॉपर्टी होल्ड कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे political human right. Political human rights कौन से राइट होते हैं जो हमें एज ए सिटीजन प्राप्त होते हैं in the direction of democratic policy. जो भी डेमोक्रेटिक पॉलिसीज होती हैं हमारे कंट्री में उसमें पार्टिसिपेशन करने का। इसमें पहला राइट है हमारा right to equality before law and equal protection of law. विधि के समक्ष समता और विधियों का समान संरक्षण, यानी कि हम विधि के प्रति समान हैं और हमें समान ही संरक्षण प्राप्त होना चाहिए या प्राप्त हो लेने का हमारा ये राइट है। नेक्स्ट आपका राइट टू जुडिशियल रेमेडी, न्यायिक उपचार का आपको अधिकार है, फेयर ट्रायल का आपको अधिकार है, फ्रीडम फ्रॉम आर्बिट्रेरी अरेस्ट, मनमाने पूर्वक जो गिरफ्तारी है उससे आपको फ्रीडम है, कोई डिटेन नहीं कर सकता आपको अपने मनमाने तौर पर। नेक्स्ट आपका right to freedom of thought, expression, belief, faith, conscience and religion. आपकी मर्जी है, राइट टू फ्रीडम है आपको अपनी थॉट्स की, आपके विचार थॉट्स के अकॉर्डिंग आप एक्ट कर सकते हो, एक्सप्रेस कर सकते हो अपनी बिलीफ को, फेथ को, कंसेंस को और अपने अकॉर्डिंग रिलीजन्स को फॉलो कर सकते हो। Next right to freedom of peace, assembly and association. Right to freedom है, आपके पास फ्रीडम है, आप पीसफुल असेंबली कर सकते हो, एसोसिएशन बना सकते हो। Next right to take part in government affairs and equal access to public service. आपके पास ये राइट है कि आप गवर्नमेंट के अफेयर्स में पार्टिसिपेशन कर सकते हो, इक्वल एक्सेस है आपको पब्लिक सर्विस में, यानी कि जो लोक सेवाएं हैं उसमें आप एज ए एम्प्लॉयज हो सकते हो, आप उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो, ठीक। नेक्स्ट आपका right to equal suffrage and next right to freedom of movement है, राइट टू असाइलम। आपको ये अधिकार है कि आप कहीं भी जाके मूव कर सकते हो, यानी कि कंट्री में कहीं भी आप किसी भी देश में जाकर आप रह सकते हो, आपका राइट है एक तरह से। नेक्स्ट आपका राइट ऑफ असाइलम, आपको आश्रय का अधिकार भी है। आश्रय का अधिकार जैसे बहुत सारे जो होते हैं कि आपने देखा होगा काफ़ी सारे ऐसे इकोनॉमिक ऑफेंडर हैं जो कि कंट्री छोड़कर किसी अन्य देश में चले गए, वहाँ पे रह रहे हैं, उन्हें आश्रय भी दे दिया गया है, तो ये हमारा ह्यूमन राइट है, इसलिए अदर कंट्री ह्यूमन, क्योंकि हमारे ह्यूमन राइट है, हमारे यूनिवर्सल राइट है, वो हमें पूरी यूनिवर्स के अगेंस्ट प्राप्त है। तो एज अ ह्यूमन राइट को हमारे प्रोटेक्ट करने के लिए हमें अदर कंट्री जो होती हैं वो आश्रय देती हैं। नेक्स्ट हमारा इकोनॉमिक ह्यूमन राइट, ये किस लिए होता है कि हर एक व्यक्ति की कुछ नीड्स होती हैं, रिक्वायरमेंट्स होती हैं, उनको फुलफिल करने के लिए जो भी इन्वॉल्वमेंट होता है वो इकोनॉमिकल एक्टिविटीज में आ जाता है। और उससे रिलेटेड हमारे क्या right, right to social security. Social security के अंदर क्या क्या आपका आता है, जैसे आपका राइट टू पेंशन, एक तरह से अगर कहा जाए आपकी पेंशन आपको जो प्रोवाइड कराई जाती है गवर्नमेंट के थ्रू, जो ओल्ड एज पेंशन होती हैं, ठीक है, आपका हैंडीकैप जो होते हैं उनको भी uh, कुछ आपका क्या नाम है पेंशन प्रोवाइड कराई जाती हैं, और आपका अदर कुछ इंश्योरेंस पॉलिसी गवर्नमेंट की तरफ से प्रोवाइड आपको कराई जाती हैं, इंश्योरेंस दिया जाता है। तो ये सारी क्या सोशल ऐसे सोशल सिक्योरिटी है जो आपको प्रोवाइड कराई जाती है, तो राइट टू सोशल सिक्योरिटी है आपका। नेक्स्ट आपका right to work and right to equal pay for equal work. आपने समान अगर कार्य किया है तो आपको समान ही वेतन मिलेगी, यानी कि ऐसा मेल और फीमेल का कोई भी डिफरेंस नहीं किया जाएगा कि ऐसा नहीं है कि मेल है तो उसको ज़्यादा सैलरी मिलेगी, फीमेल है तो उसको कम मिलेगी। मेल है या फीमेल है, अगर इक्वल उन्होंने वर्क किया है तो उन्हें इक्वल पेमेंट ही मिलेगा। नेक्स्ट आपको right to from right to form trade union, आप ट्रेड यूनियन फॉर्म कर सकते हो। Right to rest and leisures, आपको ये राइट है कि आपको आराम मिले, रेस्ट मिले, यानी कि जो आपके वर्किंग आवर्स होते हैं ना, कहीं जैसे अगर आप जॉब करते हो, वर्किंग हो, तो आप देखते हो आधा घंटा या एक घंटा आपको मिलता है आप रेस्ट करने के लिए कि लंच कर लीजिए, ये आपका ह्यूमन राइट है, इसलिए आपको मिलता है right to rest. Next right to food आपका ह्यूमन राइट है, हेल्थ है, एडिक्वेट सेंटर ऑफ लाइफ, ये सारे आपके क्या है इकोनॉमिकल ह्यूमन राइट के अंदर कवर किए जाएंगे। Next cultural human rights. Cultural human rights क्या है, ये आपकी जो कल्चरल एक्टिविटीज हैं, सोशल रिचुअल्स हैं, फीस्ट है, सेरेमनीज है, फंक्शन है, ये सारे आपके कल्चरल एक्टिविटीज में आते हैं। और प्लस इसमें आर्ट्स भी आती हैं, कला, कलाकृति या फिर कोई इन्वेंशंस हुए, ये सारे आपके art and culture human rights में आते हैं। तो नेक्स्ट इसमें फर्स्ट है हमारा right to participate in cultural life of community. आपके पास ये अधिकार है, आप पार्टिसिपेट कर सकते हो कल्चरल लाइफ ऑफ कम्युनिटी, किसी भी कम्युनिटी कल्चरल लाइफ में। Right to enjoy art and share scientific advancement and benefit, आप एंजॉय कर सकते हो किसी भी आर्ट कला को शेयर कर सकते हो, आपके साइंटिफिक एडवांसमेंट और इट्स बेनिफिट, जो उसके बेनिफिट्स हैं और लोगों के साथ भी शेयर कर सकते हो। Next right to protection of moral and material interest resulting from any scientific, literary, artistic production of which an individual is the author. अब मान लीजिए अगर कोई आ, आप, आपको ये राइट टू प्रोटेक्शन है, मॉरल एंड मटेरियल इंटरेस्ट है, अगर कोई साइंटिफिक अगर कुछ रिजल्ट्स है तो उसके अगेंस्ट आपको प्रोटेक्शन भी प्राप्त है, ठीक है। अगर कोई आर्टिस्टिक प्रोटेक्शन आपने किया है, ठीक है, उस पर एज ए इंडिविजुअल अगर आप ऑथर हो तो उस पर भी आपको प्रोटेक्शन का अधिकार है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कॉपीराइट्स होते हैं, आपने कुछ मान लीजिए कोई बुक लिखी है, उसके आप ऑथर हैं तो उस पर आपको कॉपीराइट मिलेगा, ठीक है, यानी कि राइट है आपका, प्रोटेक्ट किया जा रहा है। फॉर एग्जाम्पल अदर पेटेंट है आपका, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन, ये सारे आपके क्या हैं, आपके एज अ इंडिविजुअल ऑथर्स के थ्रू जो आपके राइट को राइट मिलते हैं वो आपकी इस कैटेगरी में आते हैं। Next, right to social and international order which the human और बाकी जो भी इंटरनेशनल लेवल पे as a human declaration, universal declaration जो ह्यूमन राइट्स हैं उसके रिगार्डिंग जो भी ऐसे राइट हैं जो रियलाइज होते हैं कि इन्हें फुलफिल किया जाना चाहिए, तो वो भी आपके कल्चरल ह्यूमन राइट्स ऐड हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका फंडामेंटल राइट। फंडामेंटल राइट आपको पता ही है क्योंकि आपने मे भी पढ़ लिया होगा। फंडामेंटल राइट ऐसे राइट हैं जो हर कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन में जो उसके सिटीजन्स होते हैं, लोग होते हैं, उनके प्रोवाइड किए जाते हैं। इंडिया के भी कुछ फंडामेंटल राइट्स हैं जो कि आपको पता ही है, सिक्स हैं, जैसे first is right to equality, समता का अधिकार, राइट टू फ्रीडम, स्वतंत्रता का अधिकार, next right to against exploitation, शोषण के विरुद्ध अधिकार, right to freedom of religion, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, कल्चर एंड एजुकेशनल राइट, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार, and last is right to constitutional remedy के ऊपर के पांचों में जितने भी राइट्स हैं हमारे उनका इन्फ्रिंजमेंट होता है तो हमें कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी भी प्राप्त है। तो ये था हमारा ह्यूमन राइट का सेकेंड लेक्चर जिसमें हमने डिस्कस किया characteristics of human right and types of human right. तो आज का वीडियो यहीं तक। Thanks for watching, please like, share and subscribe and comment also. और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Take care, bye bye.